जैस्री करश्न मित्रों, मित्रों आज आपको हम बताने जा रहे हैं देनिक राशी फल दिनांक 23 जनवरी 2023 सोमवार के दिन का तो आज के देनिक राशी फल के अनुसार आज शुब ग्रहों की द्रश्टी वा भगवान शिव की करपा से आज 12 में से 7 राशी वालों को भाग्य का भरपूर सांथ मिलेगा इन 7 राशी वालों में आज हैं मेश, वरशब, मिथुन, सिम्व, कन्या, धनू और कुम्भ राशी वाले लोग वहीं अन्य राशी वालों को आज मिले जुले परिनाम मिलेंगे तो मित्रो आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल एश्ट्रो गुरुजी में यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकान को अवश्य दबाएं जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँचे आप नित्य का राशी फल नहीं नहीं ग्यानमरधक जानकारिया हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें तो आज मागमाश सुकल पक्ष की दितिया तितिय है सोमवार का दिन है आज दिन की सुरवात धनिष्ठा नक्षत्र से होगी और मकर राशी में चंद्रमा का संचरन होगा आज सुर्योदई प्रातहकाल साथ बच के तेरह मिनिट पर होगा और सुर्यास तसाम के पांच बच के बावन मिनिट पर होगा आज राहुकाल प्रातहकाल आट बच के तेतीस मिनिट से आरंबहो करके प्रातहकाल नो बच के त्रेपन मिनिट तक राहुकाल रहेगा तो आज राहू काल के दोरान, आप कोई भी शुब मांगलिक व नया कारिय शुरू नहीं करें, इस समय अवधी में किसी भी नई वस्तु की खरीदारी करने से भी बचें, आज दिसा सोल लहेगा पूर्वधिसा में, तो आज के दिन आप पूर्वधिसा की और मुख करके, का अधिक से अधिक संख्या में जाब करके यात्रा आप कर सकते हैं और आज का सरवस्रेष्ठ महुर्त अभी जीत महुर्त आरंब होगा दोपहर बाराह बच के ग्याराह मिनट से आरंब हो करके दोपहर बाराह बच के चोपन मिनट तक सरवस्रेष्ठ वर शुब महुर्त रहे इस महुर्त में आप कोई भी शुब मांगलिक वा नया कारिय आरंब कर सकते हैं या किसी भी नई वस्तु की खरीदारी आप करना चाहते हैं तो इस महुर्त में आप कर सकते हैं तो अब जानी अपनी जन्मराशी के अनुसार आज आपके भागिके सितारे क्या बोलते हैं और आ प्राशी वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा आज आप अपनी योगिता के अनुरूप पुरुषकार या सम्मान प्राप्त कर सकेंगे साधी विवाह या अन्य कोई आयोजन में शिरकत करने का अवसर आपको मिल सकता है यदि आप दूर यात्रा का विचार कर रहे हैं तो इस दिसा में आपको आगे कदम बढ़ाना चाहिए आपको सफलता मिलेगी नौकरियादी आप करते हैं तो दिन बहुत अच्छा रहेगा माता पिता आपके काम में हाथ बटाने की पूरी कोशिश करेंगे उनका असिरवाद भी आपको मिलेगा आज आपको भ विशेश उपा इस प्रकार से हैं प्रातहकाल इसनान करने के पश्चात भगवान शिवजी को कच्चा दूद अर पित करें रितू फल का भोग लगा करके यथा शक्ती शिवजी के नाम मंत्रों का जाप करें ऐसा करने से कारे में आपको अच्छी सफलता मिलेगी अगली र व्रशब राशी वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा आज व्यावसाइक महतुकांग्ची योजनाएं आप सुरू कर सकते हैं अगर आप उच्च अध्यन या नोकरी आदी के लिए विदेश या दूर जाना चाहते हैं तो आप निरास नहीं होंगे यदि पेत्रक संपत्ती के संबंद में कोई मामला आपका लंबित है तो यहाँ आपके पक्षमेत होगा व्यापार व्यवसाइश से जुड़ा कोई बड़ा मसला आज हल हो सकता है निवेस के मामले में आपको कोई नई सलाह मिलेगी जोड तोड़ करके काम करेंगे तो सफल रहें तो आज के दिन कारी में विशे सफलता पाने के लिए आपका विशे सुपा इस प्रकार से है प्राताहकाल इस्नान करने के पस्चात भगवान शिव की गंद पुष्प अक्षत के द्वारा पुजन करें मिश्री का भोग लगा करके बिलव पत्र चड़ावें यथा शक्ती शिव जी के नाम मंत्रों का जाप करें ऐसा करने से कारी में आपको अच्छी सफलता मिलेगी अगली राशी है मिथुन मिथुन राशी वालों के नुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा आज योजनाओं को आप पूर्ण रूप से क्रियानिवित कर सकते हैं और वहाँ के लिए लाबदाएक भी सिद्ध होगी नौकरी पेसा लोग कारिय स्थल पर अपने कारिय और करते वे निष्ठा के लिए उचित प्रसंसा वा सम्मान प्राप्त कर सकते हैं परिवार के किसी सदस्ची की परेशानी समझ करके उसकी सहायता आप करें बहतर होगा पुरानी सम आपकी प्राप्ती होगी तो आज के दिन कारिय में विशेश सफलता पाने के लिए आपका विशेश उपा इस प्रकार से हैं प्रातहकाल इसनान करने के पस्चात भगवान सिवजी को पंचाम रसे इसनान करावें सुद्ध जल चड़ा करके यथा शक्ती भोग अर्पित कर और भगवान शिवजी के नाम मंत्रों का जाप करें इसा करने से कारी में आपको अच्छी सफलता मिलेगी अगली राशी है करक करक राशी वालों के नुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कि आज जो है साहित्य कला लेखन संगीत फिल्मों या खेल जैसे रचनात्मक चेत्रों से जुड़े लोगों को अपनी प्रतिभा दिखाने का अवसर मिलेगा और आकरशक डील आपके हाथ लग सकती है आज आपका आर्थिक पक्ष पहले की अपेक्षा काफी मजबूत होगा रोजी रोजगार की दिसा में प्रगती होगी स्वास्थ भी आपका बहतर ह लेकिन लापारवाही आज बिलकुल नहीं करें तो आज आपको भाग्य का साथ चोंसट प्रतिसत प्राप्त होगा आज आपका भाग्य सालियंक 9 है शुबरंग आपका बेंगनी रंग है बेंगनी रंग का प्रियोग कारी छेत्र में आज अधिक सदिक आप करेंगे तो आज के दिन कारे में विशे सफलता पाने के लिए आपका विशेश उपाई इस प्रकार से है प्रातह का लिश्नान करने के पस्चात शिव परिवार की गंद पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन करें मिठाई का भोगर पित करें यथा शक्ति शिव जी के नाम मंत्रों क जाब करें इसा करने से कारे में आपको अच्छी सफलता मिलेगी अगले राशी है सिम्ह सिम्ह राशी वालों के नुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा व्यावसाइक संदर्ब में आशावादी द्रश्टी कोन के साथ कारे स्थल पर आप बहुती उर्जावान रहेंगे आप अपने विवहार में अत्यदिक सफल होंगे और ग्राहकों के साथ इस्थाई संब बना पाएंगे आप अपनी योग्यता को साबीत करने के लिए बहतर अवसरों का लाव उठा पाएंगे बिजनेस और कारी चेत्र से जुड़ा हुआ कोई पेसा आपको मिल सकता है कारोबारी यात्रा में अनुकूल सोदे आपके द्वारा होंगे आज आपको भाग्य का सफलता पाने के लिए आपका विशेश उपा इस प्रकार से हैं प्रातहकाल इसनान करने के पस्चात गंद पुष्पा अक्षत के द्वारा शिव परिवार की पूजन करें शिव जी को मिस्री का भूगर पीत करें बिल्व पत्र चड़ावें यह था शक्ती शिव जी के ना आपको करना पड़ सकता है सतर करहें अधिकारियों के साथ व्यवार करते समय आपको अधिक सावधान रहना चाहिए उनका विरोत करने से बचें व्यावसाइक संदर्व में कुछ नए परिवर्तन हो सकते हैं पुराने कर्जों से मुक्ति मिलेगी संतान की सिक्षा संबंद सफलता से परिवार में अच्छा माहोल रहेगा आज आपको भाग्य का साथ 85 प्रतिसत प्राप्त होगा आज आपका भाग्य शाली अंक नो हैं शुब रंग आपका पीला रंग हैं पीले रंग का प्रियो कारे छेत्र में आज अधिक सदिक आप करेंगे तो आपको सुपाई इस प्रकार से हिन प्रातहकाल इस्नान करने के पश्चात शिवजी के पास सुद्ध घी का दिया जला करके पंच मेवा का भोगर पित करें बिलवपत्र चड़ा करके भगवान शिवजी के नाम मंत्रों का यथा सक्ति जाप करें इसा करने से कारे में आपको अच् संबंदी मामलों में सकारात्मक परिणाम मिलेंगे आपकी बच्चत आपके परिवार के लिए लापकारी रहेगी आज नए मित्र आपके द्वारा बन सकते हैं आप घर के सदस्यों की इच्छाओं को समझने की कोशिश अवश्य करें आज आपको भाग्य का सान्त नभ्य प सफलता पाने के लिए आपका विश्य उपा इस प्रकार से है भगवान शीव जी को कच्चे दूद में केसर मिला करके शनान करावें और मिश्री का भोगर पीत करके भगवान शीव जी के नाम मंत्रों का जाप करें ऐसा करने से कारी में आपको अच्छी सफलता मिलेगी आपको महत्वपूर्ण कनेक्शन या संबंद इस्थापित करेंगे योजना बना कर काम करने से आप काफी सफल नहेंगे प्रापर्टी संबंदित कारे करते समय आज आपको सतर करहने की आवशकता रहेगी तो आज आपको भाग्य का साथ 95 प्रतिसत प्राप्त होगा आज भाग्य शाली अंक छे है शुबरंग आपका आस्मानी रंग है आस्मानी रंग का प्रियोग कारी छेत्र में आज अधिक सदिक आप करेंगे तो आपको विशेश लाप की प्राप्ती होगी तो आज के दिन कारी में विशेश सफलता पाने के लिए आपका विशेश उपा इ आप करें इसा करने से कारी में आपको अच्छी सफलता मिलेगी अगले राशी है धनू धनू राशी वालों के नुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा आज कई वित्ती फाइदे आपको मिल सकते हैं आप असीम दोलत के मालिक बन सकते हैं आए के नए नए इस्तरोत्र बने व्यावसाइक संदर्म में अच्छा वक्त रहेगा परिणाम आपके पक्ष में रहेगे आपकी नीजी जिन्दगी में सब कुछ उत्तम रहेगा आकस्मिक लाप के अवसर मिलेंगे नया व्यावसाइद चाहते हैं तो सावधानी बरते नोकरी आदी की तलास में लगे विशेश लाप की प्राप्ती होगी तो आज के दिन कारे में विशेश सफलता पाने के लिए आपका विशेश उपा इस प्रकार से हैं प्रातहकाल इसनान करने के पश्चात भगवान सीवजी की गंद पुष्प अक्षत के द्वारा पुजन करें रितू फल का भो गर्पि स्वास्त के संदर्ब में आप कुछ पुरानी बिमारियों से प्रभावित हो सकते हैं सतर करें सरीर के निचले हिस्से में कुछ परेशानिया हो सकती हैं स्वास्त का ध्यान रखें कोर्ट करचरी में चल रहे मामले आपके सुलच जाएंगे कारोबारी यात्रा के योग हैं जिससे लाब मिलेगा घर में किसी मांगलिक कारी संबंदी योजनाएं बनेगी आज आपको भाग्य का सांत 65% प्रतिसत प्राप्त होगा आज आपका भाग्य सालियंक आठ हे शुबरंग आपका बेंगनी रंग है बेंगनी रंग का प्रियो कारी छेतर में आज अधिक सदिक प्रतियोगिता आदी में हिस्सा लेने वालों के लिए दिन काफी अच्छा रहेगा व्यावसाईक कारियों में कुछ अनावश्यक तनाव उत्पन हो सकता है जिस कारण आपका मन थोड़ा विचलित हो सकता है धेरिय धारन करें प्रेम करने वालों के लिए समय सहयोगी रहेगा इनकम भी आपकी अच्छी रहेगी आज आपका आत्म विश्वास भी पहले से काफ सफलता मिलेगी आज आपको भाग्यका साथ सतर परतिसत प्राप्त होगा आज आपका भाग्यशाली अंक चार है शुब रंग आपका सफेद रंग है सफेद रंग का प्रियोग कारी छेतर में आज अधिक सदिकाप करेंगे तो आपको विशेश लापकी प्राप्ती होगी तो आज के दिन कारी में विशेश सफलता पाने के लिए आपका विशेश उपा इस प्रकार से हैं, प्रातहकाल इसनान करने के पस्चात, गंद पुष्पा अक्षत के द्वारा शिवजी का पुजन करें, शिवजी को बिलवपत्र और धतूरा अरपित करें, मिश्री का भोग तो दूसरों पर अधिक प्रभाव डाल पाएंगे, यदि आप अधिकारियों के साथ टकराव से बचे रहें, तो व्यावसाइक छेतर में अच्छी प्रगति करेंगे, आपके दुस्मन आपका कुछ बिगार नहीं पाएंगे, नोकरी आदी करते हैं तो तरक्की के योग ब तो आपको विशेश लाप की प्राप्ति होगी, तो आज कारी छेतर में विशेश सफलता पाने के लिए आपका विशेश उपाईस प्रकार से ही, प्रातहकाल इसनान करने के पस्चाद, शिव परिवार की गंद पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन करें, पंचमेवा औ प्रितु फल अर्पित करें, यथा शक्ती शिव जी के नाम मंत्रों का जाप करें, इसा करने से कारी में आपको अच्छी सफलता मिलेगी, तो मित्रों आशा करता हूँ कि आपको हमारी यह देनिक राशी फल की जानकारी पसंद आई होगी, यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक वा शेयर अवश्य करें। धन्यवाद जैस्रीक रश्नमित्रों फिर मिलेंगे।